हलो फोर्थ क्लास, now we will revise lesson 2, new entries, okay, families keep changing all the time, new members join our families while the older ones age and die, the occasions where new members enter our family are mostly marriage and birth, ठीक है, यह जो chapter है, यह chapter में हमने यह पढ़ा था कि हमारे family में new entries केशे होते हैं और family दिनों दिन, change होता रहता है, जो लोग अभी ठीक मतलब ठीक एज में हैं तो वो बड़े हो जाएंगे ठीक है और बचे आज जो है वो बड़े हो जाएंगे तो इसे क्या होता है, कि जो बड़े लोग होते हैं, एजएड वाले लोग होता है उनका डाएड हो जाता है, औ कि यह मैरे सेलिब्रेशन होता है उसके बाद होता है जो लेरी यह पता होगा दुलन जब घर में आता है तो इतने सारे चीजें लेके आता है तो इसको क्या बोलते है ढाओरी उनके उपर दबाव डाला जाता है कि हमें यह यह समान चाहिए हमारे घर के लिए तुम यह दोगे यह इसे बोलते जाहिए और वne देखते हैं कुछ फैमिली में इसी तरह करते हैं कि जो दुलन ज्यादा डावरी नहीं लाती है तो उसके ओपर टचर करा जाता है तो जो एजुकेटर्ड लोग हैं हम लोग को यह शोचना चाहिए कि यह इसे नहीं होना चाहिए समाज में तो उसके एगेंस में हमें आवाज चाहिए ना हम खुद ही करेंगे ना किश्य को करने भी देंगे तो यह क्या होता है राजस्तान जैसे जगे में राजस्तान में क्या होता है चाइल्ड मेरेज होता है आजकल तो नहीं होता होगा लेकिन चाइल्ड मेरेज के उपर ज्यादा जोड़ डालते हैं देखा होगा वो शीरियल में दिखाते हैं ना सोटीशी बच्ची को साधी हो जाती है कितना घर का काम करती है तो हमारे जो गवर्मेंट के रूल के रिचाप से लड़की को गर्ल को 18 years होना चाहिए बॉय को 21 years होना चाहिए उसके नीचे वाले जो जिनकी साधी हो जाती है उसको बोलते है च डाने की इच्छा होती है फिर पढ़ने बात है जो निउबान बेवी घर में आता है तो घरमें कितने खुशी होती है न सारे लोग उसके ऊपर धान डालते है कैसे क्या खेल रहा है उसके आसपास ही लोग रहते हैं उसके बाद ऐस आजटर पैरन्स और आडप्टर चाहिए foster parents किसे कहते हैं जिन couples को बिल्कोल बच्चा नहीं होता है बच्चे नहीं है जिन parents के उनको बोलते हैं foster parents और वो क्या करते हैं दुर्शे जगे से बच्चे को आडप्ट करते है foster parents वो होते हैं जिन पैरेंट्स के बच्चे नहीं होते और वह दूसरे जगे से बच्चे को अड़ाठ करते हैं थिके और यह अरफानेज क्या होता है इसी तरह और्फानेस से बच्चों को आडप्ट करते हैं तो बच्चों का भी अच्छा होता है बच्चे भी उनके भी किस्मत खुल जाती है बच्चों को पढ़ाई लिखाई सब मिलता है ठीक है इसे पीपल और गानाइज ग्रांड वेडिंग शिलेवरेशन इन आल पार्स वार्ड पाता है वेडिंग जो होता है आजकल तो दिन ओंधिन बहुत ज्यादा बढ़ रहा है घ्रांड तरीके से मेरे सरिमोनी होता है तो यह जगे के हिसाब से और धर्म के हिसाब से हिंदू-छों का मेरेश होता है सीख अब होटा है मुस्लिम का इस नहीं होता सबका अलग-अलग होता है तर्चर देर ब्राइड्ट फर डावरी ठीक है कुछ फैमिली होते हैं हमारे समाज में जो कि अपने दुलन को अपने बहुद के ऊपर बहुत ज्यादा टर्चर करते हैं मतलब उसको उपर दवाब डालते है और हमें क्या करना चाहिए समाज में यह सब जो डावरी चाइड मैरेज यह जो चीज़े है डिस्क्रिमिनेशन एगेस्ट बॉय और गॉल के बीच में डिस्क्रिमिनेशन करना मतलब फरक रखना घर में बॉय होता तो बहुत ज़्यदा लाड़ प्यार होता है लड़की है तो चल घर का काम कर यह कर बाहर नहीं जाना बहुत शारे रोक्तों को होता है तो इसके बारे में आवाज उठाना चाहिए अभी निवार से वेडिंग ए शेरमनी वें तो ग्रोण अप इंडिविजल डिसाइड तो स्टे तोगेदर दावरी एक्सेश गिव्स आक्षिन मैरेज फं दो गोल्स फैमिली अर्फनेज ए प्लेस वेर चिल्डरेंग फोहाब लॉस्ट देर पारेंट्स स्टे फोस्टर प आपको यही चीज फिल इन द ब्लांक में मैं आपको कराऊंगी ठीक है नमबर वान इन चाइड्ड मैरेज गर्लीज बिलो एटीन यह प्लेस वेर चिल्डरेंग फोहाब लॉस्ट देर प्यारेंट्स ते इचकल जहां पर जो पैरेंट्स अपको खो देते हैं वह बचे कहां रेतें औरफनरेज गिफ्स देमद रो मॉझे पर चैनल चाहरते प्यारेंट्स निवारी दिए इन डावरी उद्ट बिलोंड का इस लुख ज़ित देर दोनीज रेते हैं विलोंग यह बल्ट आपको प्यारते हैं ब्लीज दोनमने प्रेटेंग अर्वाङ उड्स यह bei प्वाबरेति अफॉध सेma करम जब भर में बच्चा आथा है तो बच्चे के लिए फंक्शण करा जाता है लेकिन लोग क्या करते है जाब बॉइभ होता है तो लोग क्या हंते हैं बहुत बढ़िया फंक्शन करते गौर्ड चाहिड होता है तो बिल्कुल फंक्षन करते ही नहीं है यह होगा आफ बॉइ र्यादर द्याने गॉर्ड चाहिए वी मस्ट फाइप एगेंस्ट इविल्स लाइक चाहिड मेरेज ड्यास अंड डावरी यह सब जो है हमारी जो समाज में इसके एगेंस्ट में हमें आवज उठाना चाहिए पैदा होते हैं बच्चे न्यू बन बेबी आती है तो यह होगे हमारे रिविजन अफ लेशन टू आप लोग क्या करोगे पैरेंस के साथ बेट कर तो आपको एशी तरह चाप्टर को दुबारा पढ़ोगे ठीक है चाप्टर को दुबारा पढ़ने के बाद सारे जैसे एक्सरसाइज बूक में है छोटे-छोटे एक्सरसाइज यह सारे है यह सारे आपको गर में प्राक्टिस करना है और जो मैंने फिलिंद ब्लांक्स दिया है उसे वह भी तुम्हारे बूक में से है इसे भी अच्छे से करना है फिर नेश क्लाश में मैं लेकर आऊंगी वाक्षुट जैसे बना कर लेकर आऊंगी तुक्या